Welcome back to the channel dear student. देखिए बहुत ही कम समय बचा हुआ है, इसलिए जो भी वीडियोस आ रही है ना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हर एक वीडियो से गारंटी है कि एक दो क्वेश्चन निश्चित फंसने वाले हैं, तो सभी क्लासेस आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आइए देखते हैं, यहाँ पर पहला जो idioms हमने लिया है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको देखिएगा। आ, लिखा हुआ है कि रिस्क लाइफ एंड लाइम्ब। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है ना कि अपनी लाइफ को एक जो है कि रिस्क में लेना, अपनी जो है कि हाथ और पैर को क्या करना, रिस्क में लगा देना। यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी से हो जाएगा इन डेंजर ऑफ डेथ और सीरियस इंजरी, ठीक है ना, सीरियस इंजरी या कि फिर डेंजर ऑफ डेथ को बोलते हैं रिस्क लाइफ, ठीक है। नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं, बेली लाफ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये phrase है, कई बार एयरफोर्स में पूछा भी जा चुका है। बेली लाफ का मतलब होता है ना पेट पकड़ पकड़ के हंसना। आपने सुना होगा ना कि ऐसा, इतनी हंसी आती है कि लोग पेट पकड़ पकड़ के क्या करते हैं, हंसते रहते हैं, तो बेली लाफ। तो यहाँ पर देखिए क्या सही हो जाएगा, अ लाउड और अनरिस्टेंट लाफ, मतलब क्या हुआ, इतना हंसी, एक होता है ना अनकंट्रोल, तो अनकंट्रोल टाइप की हंसी, एक लाउड मतलब तेज़ी के साथ। आपने सुना होगा ना कि लोग पेट पकड़ पकड़ के हंसते रहते हैं ना, कॉमेडी शो आपने देखा होगा, उसमें अर्चना जो है या जब सिद्धू थे तो वो इस प्रकार से लोग हंसते हैं। बाकी आप भी ऐसा कभी-कभी करते होंगे, बेली लाफ इसको बोलते हैं। नेक्स्ट है कि beaming from ear to ear. Beaming from ear to ear का मतलब क्या होता है? बीमिंग का मतलब होता है ना बड़ी वाली स्माइल, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बड़ी वाली स्माइलिंग ब्रॉडली। एक होता है ना ईयर टू ईयर मतलब कान, एक कान से लेके दूसरे कान तक, एक होता है। अच्छा ये जनरली ये वाली जो स्माइल होती है ना, ये जनरली आप मान के चलिए कि एक फेक स्माइल टाइप की होती है। जैसे एक तो होता है कि आप अंदर से हंसी है तो थोड़ा सा स्माइल करती है, अंदर से खुशी है तो थोड़ा सा स्माइल करती है। एक होता है कि जानबूझ के थोड़ा सा एक्स्ट्रा स्माइल करते हैं, मतलब ईयर टू ईयर, समझ रहे हैं ना, एकदम पूरा अपनी अपना जो दोनों लिप्स है ना उसको एकदम ऐसे फैला देना कि मतलब ईयर टू ईयर टच हो जाए इस टाइप का, ठीक है। और चलिए आगे देखते हैं, यहाँ पर क्या था, ऑप्शन नंबर बी सही था। एक्सप्लोर ऑल एवेन्यूज़ मतलब क्या हुआ सर? देखिए एवेन्यूज़ का मतलब होता है ना रास्ता, क्या होता है, रास्ता। तो एक्सप्लोर ऑल एवेन्यूज मतलब कि सभी रास्तों को क्या करना, एक्सप्लोर करना मतलब हर रास्ता अपना लेना, यानी कि हर मुमकिन कोशिश करना। ऑप्शन नंबर सी से हो जाएगा। Try out every possibility to get a result, एक रिजल्ट प्राप्त करने के लिए जो भी संभव रास्ता है, जो भी मुश्किल रास्ता है, वो सभी रास्ता को अपनाना। A man of means, man of means का मतलब देखिए, मीन्स का मतलब होता है साधन, मीन्स का मतलब क्या होता है, साधन। अच्छा मैन ऑफ मीन्स का मतलब पता है, जिसके पास ना बहुत सारे इनकम के स्रोत हों, बहुत सारे इनकम के क्या हों, स्रोत हों, कई जगहों से उसके पैसे आते हों, इसको ऐसे आदमी को बोलते हैं अ मैन ऑफ मीन्स। आपके नज़रिए में कोई है तो आप बोल सकते हैं कि नहीं फलानवा जो है वो क्या है, अ मैन ऑफ मीन्स है। ऑप्शन नंबर बी से हो जाएगा। अ वेल्दी मैन या कि फिर rich man with lots of money and assets, मतलब कि बहुत ज़्यादा संपत्ति के साथ या बहुत ज़्यादा पैसों के साथ क्या है, एक ऐसा आदमी जो कि बहुत ही अमीर हो, उसको ये जो है ना कि मैन ऑफ मीन्स मतलब कि बहुत से कमाई के साधन हो।
अच्छा, called it for, called it for कह लीजिए या आस्क फॉर, आपने सुना होगा आस्क फॉर, ठीक है, आस्क फॉर, कॉल्ड फॉर या कि फिर आस्क फॉर का मतलब होता है ना रिक्वायर, क्या होता है रिक्वायर, ज़रूरत, टू रिक्वायर समथिंग, ठीक है, एक phrase है बहुत इंपॉर्टेंट, ये पूछा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं कि where the shoe pinches, shoe का मतलब क्या होता है जूता, शू का मतलब क्या होता है जूता, और पिंचेस का मतलब काटना। अनंत आपने देखा ना पिंच करता है, आपने देखा ना नए नए जब जूते होते हैं तो क्या करते हैं पैर में काटते हैं, ठीक है। तो वेयर the shoe pinch मतलब पता कर लेना कि मेरा जो जूता है, मेरा जो शू है वो कहाँ पर पिंच कर रहा है, कहाँ पर काट रहा है, जहाँ पे वो काट रहा है वहीं पे काम करने की ज़रूरत है। मतलब कि जिस पार्ट में आपकी लाइफ में या जिस सब्जेक्ट में कमी है वहाँ पे मेहनत करने की ज़रूरत है, इस टाइप का, समझ रहे हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, वेयर द डिफिकल्टीज लाई, मतलब प्रॉब्लम कहाँ है, डिफिकल्टी कहाँ है, ये पता लगाना, ठीक है। नेक्स्ट है कि रॉयल रोड, रॉयल रोड का मतलब क्या होता है, रॉयल रोड का मतलब होता है ना, एक होता है कि क्या होता है रॉयल रोड, रॉयल रोड का मतलब होता है ना कि एक ऐसा रोड या कि फिर ऐसी लाइफ या कि फिर कोई भी ऐसी चीज़ जहाँ पे कोई भी ट्रबल ना हो, कोई भी समस्या ना हो, अचीविंग समथिंग ट्रबल फ्री, मतलब किसी भी चीज़ को प्राप्त करना, लेकिन कैसे, बिना मेहनत के, सॉरी बिना मेहनत में बिना प्रॉब्लम के, है ना, आपने मेहनत किया और रिजल्ट मिल गया। तो कोई भी चीज़ ऐसा प्राप्त करना जिसमें कि बहुत ज़्यादा मेहनत करनी ना पड़े या कि फिर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स उस चीज़ों में नहीं आए। आपने देखा होगा कि लाइफ में बहुत बार ऐसा होता है कि आप बहुत मेहनत करते हैं बट रिजल्ट उसका नहीं मिलता उस टाइप का, है ना, तो उसका उल्टा हो जाएगा रॉयल रोड। रॉयल रोड का मतलब आपने जो भी मेहनत किया, जितना किया उतना आपको मिल गया, कोई भी प्रॉब्लम उसमें नहीं आई। तो डियर स्टूडेंट इतने idioms आज की इस वीडियो में, बाकी कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, और इस चैनल पर तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही साथ देखिए और भी वीडियोज़ ऑलरेडी पड़ी हुई हैं, प्लेलिस्ट भी बना हुआ है पिछले साल का भी, और लगभग दो हज़ार चौदह पंद्रह से हम आपको कंटिन्यू पढ़ा रहे हैं, करीब करीब सात आठ साल का एक्सपीरियंस हो चुका है। तो आप पीछे की भी वीडियोज़ देख सकते हैं, ऐसा नहीं है कि जो पहले का है वो नहीं आएगा और नहीं फंसेगा, नहीं, जो मॉक टेस्ट वगैरह हैं पहले के प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप उन मॉक टेस्ट को देखते रहिए, सॉल्व करते रहिए, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।